नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका INVEST CHAHAT चैनल पे। कैसे हो आप? आशा करता हूं आप अच्छे होंगे। पंद्रह हजार रुपए मंथली mutual fund में इन्वेस्ट करके पंद्रह साल बाद एक करोड़ का फंड तैयार कर सकते हैं। मैं mutual fund में पिछले छह साल से SIP के द्वारा इन्वेस्ट कर रहा हूं। अभी तक मैंने एवरेज सोलह हजार रुपए मंथली mutual fund में इन्वेस्ट किया है। सोलह हजार रुपए इन्वेस्ट करके छह साल में चौबीस लाख का पोर्टफोलियो बना है। स्टार्टिंग में मैंने पाँच हजार, दस हजार रुपए इन्वेस्ट किया है, फिर बारह हजार, फिर पंद्रह हजार, फिर बीस हजार। ऐसे जब एवरेज निकालेंगे तो मेरा जो मंथली इन्वेस्टमेंट है वो सोलह हजार रुपये बन रहा है। सोलह हजार रुपये इन्वेस्ट करके मेरा जो पोर्टफोलियो है वो छह साल में चौबीस लाख का बना है। क्या मैं कंटिन्यू सोलह हजार रुपये मंथली mutual fund में इन्वेस्ट करता रहूंगा तो पंद्रह साल बाद एक करोड़ का पोर्टफोलियो बन सकता है या नहीं? आज के वीडियो में अपन इसी के बारे में डिटेल से जानते हैं। पहले अपन पोर्टफोलियो देख लेते हैं, अभी तक जो छह साल में पैसा इन्वेस्ट किया है उसकी कैसी ग्रोथ रही है। तो बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। अभी तक mutual fund में हमने बारह लाख के आसपास पैसा इन्वेस्ट किया है छह साल के अंदर। जब अपन मंथली एवरेज निकालेंगे तो सोलह हजार के लगभग पैसा मंथली mutual fund में इन्वेस्ट हुआ है। छह साल इन्वेस्ट करने के बाद जो पोर्टफोलियो की टोटल वैल्यू है वो है चौबीस लाख रुपए। चौबीस लाख रुपए का पोर्टफोलियो पिछले छह साल में सोलह हजार रुपए मंथली SIP करने पे बना है। जो टोटल हमें रिटर्न मिला है mutual fund से वो बारह लाख तीन हजार आठ सौ तिरसठ रुपए है। जितना पैसा हमने इन्वेस्ट किया है उसका ऑलमोस्ट डबल रिटर्न हमें मिला है। mutual fund में अपन पंद्रह हजार रुपए की SIP पंद्रह साल के लिए कंटिन्यू करते हैं और हमें पंद्रह परसेंट का एनुअल रिटर्न मिलता है तो अपन एक करोड़ का पोर्टफोलियो तैयार कर सकते हैं। अभी तक मेरे को जो एनुअल रिटर्न मिला है वो अट्ठाईस परसेंट है और mutual fund में एवरेज जो रिटर्न मिलता है वो पंद्रह परसेंट के आसपास मिलता है। बारह से पंद्रह या पंद्रह से बीस परसेंट के आसपास ही mutual fund में जो एवरेज रिटर्न लॉन्ग टर्म में मिलता है। हमारे पोर्टफोलियो की वैल्यू चौबीस लाख रुपए है। इसको अपन होल्ड भी करके रखते हैं, तब देखते हैं अगले दस साल में पोर्टफोलियो की वैल्यू क्या रहती है। पोर्टफोलियो की जो टोटल वैल्यू चौबीस लाख रुपए है उसको हम होल्ड करके भी अगले दस साल के लिए रखते हैं, तब हमें पंद्रह परसेंट का एनुअल रिटर्न भी मिलता है। तो हमारे जो पोर्टफोलियो की वैल्यू होगी वो सत्तानवे लाख रुपए होगी। एक करोड़ रुपए पोर्टफोलियो की वैल्यू अगले दस साल में होगी। तो इस प्रकार आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करके mutual fund से अच्छा रिटर्न प्राप्त कर सकते हो।
आपको कंटिन्यू SIP के द्वारा INVEST करना है। मार्केट को ट्रैक ना करते हुए आप कंटिन्यू इन्वेस्टमेंट करते रहिए। किसी एक साल में आपको पाँच परसेंट का रिटर्न मिलेगा, किसी साल आपको बीस परसेंट मिलेगा, कभी तीस परसेंट मिलेगा। हो सकता है किसी एक साल में आपको माइनस में भी रिटर्न देखने को मिले। तो लॉन्ग टर्म में आपका जो एवरेज होगा वो अगर पंद्रह परसेंट भी होगा तो आपको बहुत अच्छा रिटर्न mutual fund से मिल सकता है। चौबीस लाख रुपए को अगले दस साल के लिए होल्ड करके रखेंगे तब भी पोर्टफोलियो की वैल्यू एक करोड़ रुपए पहुंच जाएगी। तो लॉन्ग टर्म में आराम से आप एक करोड़ रुपए का पोर्टफोलियो पंद्रह हजार रुपए मंथली INVEST करके बना सकते हो, अगर आपको पंद्रह परसेंट का एनुअल रिटर्न भी मिले। स्मॉल कैप और मिड कैप mutual fund में पंद्रह परसेंट का रिटर्न आराम से मिल जाता है। हमारे mutual fund के पोर्टफोलियो में कौन-कौन से mutual funds है और कौन से mutual fund में हमने कितना पैसा INVEST किया है और उसकी प्रेजेंट टाइम में वैल्यू क्या है। SBI small cap fund है, इस फंड में हमने तीन लाख उनतीस हजार आठ सौ उनचास रुपए अभी तक INVEST किया है और उसकी वैल्यू आठ लाख सोलह हजार तीन सौ सतासी रुपए है। टोटल जो हमें रिटर्न मिला है चार लाख छियासी हजार पाँच सौ उनतालीस रुपए का SBI small cap mutual fund के अंदर रिटर्न मिला है। एक सौ सैंतालीस परसेंट रिटर्न अभी तक हमें SBI small cap mutual fund के अंदर मिला है। जो तीन लाख उनतीस हजार आठ सौ उनचास रुपए INVEST किया है उसका एक सौ सैंतालीस परसेंट रिटर्न हमें SBI small cap mutual fund से मिला है। HDFC small cap mutual fund में हमने एक लाख साठ हजार के आसपास पैसा INVEST किया है और उसकी वैल्यू चार लाख तिहत्तर हजार इकहत्तर रुपए आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। इस mutual fund ने हमें टोटल तीन लाख बारह हजार छिहत्तर रुपए का रिटर्न दिया है। नेक्स्ट जो mutual fund है क्वांट स्मॉल कैप, इस mutual fund में हम प्रेजेंट टाइम में SIP के द्वारा INVEST कर रहे हैं। Quant small cap mutual fund में हमने दो लाख अड़तीस हजार पैसा INVEST किया है और उसकी वैल्यू तीन लाख पैंतालीस हजार दो सौ अट्ठाईस रुपए स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे। Quant small cap mutual fund के अंदर हमें पैंतालीस परसेंट का रिटर्न मिला है। दो लाख अड़तीस हजार का पैंतालीस परसेंट एक लाख सात हजार एक सौ नब्बे रुपए होता है। नेक्स्ट जो mutual fund है केनरा रोबेको स्मॉल कैप फंड, इस फंड में हमने एक लाख छियासी हजार नौ सौ इक्यानवे रुपए INVEST किया है और उसकी वैल्यू दो लाख सत्तावन हजार पाँच सौ अड़तालीस रुपए है। इस mutual fund ने हमें सत्तर हजार पाँच सौ सत्तावन रुपए का रिटर्न अभी तक दिया है। नेक्स्ट mutual fund है एसबीआई फ्लेक्सी के फंड, इस फंड में हमने एक लाख बीस हजार पाँच सौ सड़सठ रुपए INVEST कर रखे हैं और उसकी वैल्यू दो लाख अड़तीस हजार एक सौ नब्बे रुपए है। एसबीआई फ्लेक्सी के फंड ने हमें एक लाख सत्रह हजार छह सौ चौबीस रुपए रिटर्न के रूप में अभी तक दिया है। नेक्स्ट mutual fund है Nippon India small cap fund, इस फंड में हमने बासठ हजार नौ सौ अठानवे रुपए INVEST कर रखे हैं और उसकी वैल्यू एक लाख सैंतालीस हजार तीन सौ अठानवे रुपए है।
Nippon India small cap mutual fund में हमें चौरासी हजार चार सौ रुपये का रिटर्न मिला है। नेक्स्ट mutual fund है PGIM India small cap fund. इस फंड में हमने सत्तर हजार रुपये के आसपास पैसा इन्वेस्ट कर रखा है और उसकी वैल्यू अट्ठासी हजार के लगभग है। इस mutual fund ने अभी तक हमें अठारह हजार पाँच सौ तीन रुपये का रिटर्न दिया है। नेक्स्ट mutual fund है एक्सिस स्मॉल कैप फंड। इस फंड में हमने बाईस हजार पाँच सौ रुपये इन्वेस्ट किया है और उसकी वैल्यू छब्बीस हजार दो सौ उनतीस रुपये है। नेक्स्ट फंड है Nippon India tax saver fund. इस फंड में हमने चार हजार रुपये इन्वेस्ट कर रखे हैं और उसकी वैल्यू सात हजार दो सौ इक्यासी रुपये है। इस फंड से हमें तीन हजार दो सौ चौवालीस रुपये का रिटर्न मिला है। इस प्रकार हमारे पोर्टफोलियो में टोटल नौ mutual fund है जिसमें हमने अभी तक अपना पैसा इन्वेस्ट किया है। इन्हीं नौ mutual fund में से कुछ फंड है जिसके अंदर हम SIP के द्वारा अभी इन्वेस्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कौन से mutual fund में मैं प्रेजेंट टाइम में SIP के द्वारा इन्वेस्ट कर रहा हूं। हमारा जो पैसा है वो 28% की ग्रोथ से इंक्रीज हुआ है। हमें जो रिटर्न मिल रहा है वो 28% एनुअल रिटर्न मिल रहा है। इस प्रकार से अगर हमें लॉन्ग टर्म में रिटर्न मिलता रहेगा तो बहुत ही अच्छा पोर्टफोलियो हमें देखने को मिल सकता है। mutual fund से एवरेज 15% रिटर्न की उम्मीद हम कर सकते हैं। आराम से 15% रिटर्न mutual fund से मिल जाता है। आप mutual fund में इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर लें। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज के लिए बनाया गया है। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।